हेलो मित्रों, दोस्तों, कैसे हैं आप सब। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मौसम बहुत सुहावना है, धूप खिली है, आज इतवार है तो क्यों ना एक व्लॉग बनाया जाए। यहाँ दाड़ला घाट से लगभग बीस किलोमीटर की दूरी पर पीपलू घाट से होते हुए बाड़ीधार नाम का एक तीर्थ स्थल आता है, जहाँ भगवान शिव का बहुत ही सुंदर मंदिर है। ये जगह भी बहुत ही दिल को छू लेने वाली है, तो वहीं मैं आज जा रहा हूं ताकि एक व्लॉग आप सबके लिए बनाऊं। और ये व्लॉग ख़ास होगा क्योंकि ये हिंदी में है, ना कि इंग्लिश में, जैसा कि मैं आम तौर पर व्लॉग्स बनाता हूं। तो चलिए देखते हैं बाड़ीधार में आज ख़ास क्या है। तो let us start.
जिस स्थान पे मैं अभी हूँ इस जगह का नाम पिपलू घाट है। दिन के लगभग बारह बज चुके हैं और यहाँ से बाड़ीधार की दूरी लगभग बारह किलोमीटर है। बाड़ीधार पहुँचने के लिए हमें एक अन्य छोटे से गांव सरयांज से होकर जाना होगा और पीपलू घाट से सरयांज की दूरी छः किलोमीटर है, जैसा कि आप सामने देख पा रहे हैं। ज्यों ही आप पीपलू घाट से बाड़ीधार की तरफ बढ़ते हैं, प्रकृति का मनोरम दृश्य आपके दिल को छू लेता है। हरे भरे पहाड़, खुला आसमान, स्वच्छ वायु।
तो देखिए हम कहाँ पहुँचे हैं। ये सामने बाड़ीधार है चोटी पे, जहाँ आप धुंध या कोहरा देख पा रहे हैं। मौसम ने अचानक करवट बदली है। जब मैं दाड़ला घाट से चला था तो आसमान साफ था, धूप खिली थी, और अब आप देखिए आसमान में बादल नज़र आ रहे हैं, काफ़ी काले बादल हैं। और मुझे लगता है जब तक मैं बाड़ीधार भगवान शिव के दरबार में पहुंचूंगा तब तक वर्षा शुरू हो जाएगी। तो मेरी यात्रा मुझे लगता है आसान होने वाली नहीं है।
इस समय मैं सरयांज पहुंचा हूं। यह एक छोटा सा और अत्यंत सुंदर गांव है, जहां प्रकृति अपने अत्यंत मनोरम रूप में आपको देखने को मिलती है। और वो रहा बाड़ीधार। आखिरकार मैं बाड़ीधार पहुंच चुका हूं, परंतु थोड़ी निराशा है क्योंकि यहाँ कोहरा है और सिवाय इन पेड़ों के कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। यह सराय है जहाँ पे यात्री विश्राम कर सकते हैं और कुछ भवन निर्माण का कार्य भी चल रहा है। देखिए कितना कोहरा है यहाँ पे अभी, परंतु अच्छी बात यह है कि आज यहाँ पे बिल्कुल भी भीड़ नहीं है।
यह बाड़ीधार का मूल मंदिर है, ओम बाड़ेश्वर महादेव जी, और इसका जो इतिहास है वो पांडवों से जुड़ा हुआ है। ऐसा माना जाता है कि अज्ञातवास के दौरान पांचों पांडव यहाँ कुछ समय के लिए ठहरे थे।
तो आखिरकार हम बाड़ीधार पहुँच चुके हैं। ये सीढ़ियाँ भगवान शिव के मंदिर की ओर जाती हैं। ये शायद नया मंदिर है, यहाँ पे पुराना जो स्थान है वो नीचे है, जहाँ मैं अभी था, आपने जहाँ मुझे देखा वहाँ मुझे लगता है पुराने मंदिर का पुनर्निर्माण किया जा रहा है। तो ये जो चोटी पे मंदिर है ये नवनिर्मित मंदिर है, बहुत सुंदर है। चलिए इसे आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ चोटी पर यह भगवान शिव का नवनिर्मित मंदिर है। आमतौर पर यहाँ लोगों का विशाल जनसमूह देखने को मिलता है, परंतु शायद क्योंकि अत्यंत वर्षा हो रही है आजकल, तो शायद लोग बहुत कम यहाँ पे आ रहे हैं। शहर के कोलाहल से दूर यहाँ प्रकृति की गोद में आना सचमुच सुखदायी अनुभव है। मुख्य मंदिर के साथ ही एक अन्य छोटा सा मंदिर है माँ बूढ़ा देई का, और यदि आप बाड़ीधार आए हैं तो माँ बूढ़ा देई के दर्शन किए बिना आपकी यात्रा पूर्ण नहीं होगी। माँ बूढ़ा देई के दर्शन करने के बाद भगवान शिव के मंदिर में नतमस्तक होना अत्यंत आवश्यक है। और यह वह मंदिर है जो इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी पर आज अपने भव्य रूप में आप देख पा रहे हैं।
तो मेरे ठीक पीछे आप भगवान शिव का ये मंदिर देख पा रहे हैं।
स्थानीय निवासियों की यह मान्यता है कि इस चोटी की ऊंचाई शिमला से दो हाथ ज़्यादा है और इसलिए शायद सर्दियों में यहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़ भी पड़ती है। यह आश्चर्य का विषय है। और इस स्थान पर आकर सचमुच मानसिक शांति की अनुभूति होती है, इस बात में कोई शक नहीं है। इसी के साथ मेरी बाड़ीधार की यात्रा समाप्त होती है। भगवान शिव आपके जीवन में सुख शांति बनाए रखे। धन्यवाद।